हलो फ्रेंट्स वेलकम इन नेक्स्ट नाइन लाइफ मैं हूँ आपकी होस्ट और दोस्ट चित्रा स्वागत करती हूँ आप सभी का हमारे चैनल नेक्स्ट नाइन लाइफ में अब दोस्तों जहां हमेशा ही बड़ी सेलिब्रिटी अपने फैंस के बीच काफी चर्चा में रहती हैं पिर चाहे बड़े परदे के स्टार्स की बात हो या पिर छोटे परदे के स्टार्स की अगर बात की जाए टीवी शो ये रिश्टा क्या कहलाता है कि बारे में बता दे क जहां पहले अक्षरा यानी हीना खान सारी लाइम लाइट में टोरती थी लेकिन जैसे ही हीना खान ने इस शो को अलविदा कहा उसके बाद से ही उनकी बेटी यानी नाइरा ने शो की सारी जिम्मेदारी संभाल ले वहीं अगर देखा जाए तो सालों से इस सीरियल को छोटे परदे पर देखा जा रहा है और इन दिनों जहां ये देखने को मिल रहा है कि नाइरा और कार्तिक जो एक दूसरे से बेहद प्यार करते हैं इनके रोमेंस की इनके बॉन्डिंग को काफी जादा पसंद भी किया जाता है फैंस के बीच तो आज उन्हीं के लिए एक बड़ी खुशकबरी है कि नाइरा कार्तिक यानी काईरा के फैंस करा चुके हैं इन दोनों की शादी जहीं है दोस्तों दरसल बता दे कि हाल ही में नाइरा ने अपनी एक वीडियो सोशल मीडिया पर पोस्ट की जिसमें वो कार्तिक यानी महसीन के साथ नजर आ रही है इन दोनों की ये पॉर्सनल बोनिंग देखकर आप फैंस ने कहा है कि प्लीज आप दोनों शादी कर लीजीए ना वैल बता दे कि अपनी असल जिंदगी में ये दोनों एक दूसरे को डेट करते हैं जहां ओन स्क्रीन देखने को मतलता है इनका रोमैंस तो वहीं असल जिंदगी में भी एक दूसरे के साथ उतने ही रोमैंटिक होते नसराती है तो वहीं अब इसी के चलते फैंस की ये डेमांड है कि इन एक दूसरे से शादी कर लेगी शाहिए दोस्तो आज बताएंगे आज इस खास प्रोग्राम में कि आखिरकार किस तरह का है दोनों का रिष्टा किस तरह ये दोनों इक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करते हैं तो वहीं फैंस का क्या कहना है इन दोनों को लेकर टीवी शोओ ये रिष्टा क्या कहलाता है कि नाइरा और कार्तिक की जोरी टीवी की सबसे लोगप्रे जोरियों में से एक है इनकी जोरी को फैंस यूँ ही पसंद नहीं करते हैं नायरा और कार्तिक का किरदार निभाने वाले शिवांगे जोशी और महसीन खान की केमिस्ट्री जिस तरह से ओन स्क्रीन नजर आती है दोस्तों उसी तरह से ओन स्क्रीन भी दोनों की बॉनिंग काफी प्यारी है और अक्सर ही देखने को मलती है यही वज़ा है कि दोनों दर्शकों की पसंदिन्दा जोडियों के लिस्ट में सबसे उपर आते हैं बता दे कि ये रिष्टा क्या कहलाता है में जहां ये दोनों पती पत्रे का किरदार निभाते हैं जहां इनका रोमेंस भी देखने को मिलता है जहां इनकी तकदार भी देखने को मलती है वहीं कई बार पड़िवार वालों के साथ साथ इनका गुस्सा इनका प्यार भी नसर आता है तो वहीं बता दे कि असल जिंदगी में भी इनकी ये बॉनिंग यूँ ही है वहीं बता दे कि अफ फैंस इन दोनों की शादी करा चुकी है यहां दोस्तों दरसल बता दे कि महसीन और शिवांगी के रिष्टे को लेकर मीरिया में कई तरह की खबरे सामने आ चुकी है महसीन इस बात को खुले आम स्विकार भी चुके है खेर अगर बात की जोए शिवांगी जोशी की तो उन्होंने अपने रिष्टे को लेकर चुपी नहीं तोड़ी है वैसे देखा जोए तो शिवांगी समय समय पर सोशल मीडिया के जरीए ये जता ही देती है कि महसीन उनकी जिंदगी में कितना माइने रखते हैं बता दे कि अभी हाल ही में शिवांगी ने एक काफी पुरानी वीडियो अपने इंस्टाग्राम अकाउट पर साजा की है जिसमें वो महसीन के साथ स्वीमिंग पूल में मस्ती करती हुई नजर आई हैं बता दे कि इस वीडियो को काफी समय पहले शुयर किया गया था और इसे अब तक लाखों लाइक्स बिल चुकी है फैंस लगातार ही वीडियो पर कमेंट्स की बरसात कर रही है वहीं बता दे कि हर किसी के फेवरेट काईरा यानि कार्तिक और नाईरा जहां फैंस के हैं बेह दोनों की शादी करा ही चुके हैं क्योंकि जहां ओन स्क्रीन इनका रोमेंस देखने को बलता है वहीं ओफ स्क्रीन भी इन दोनों की कैमिस्ट्री देखने को बलती है जिसके चलते फैंस की ये जोड़ी सबसे जादा पसंद की जाती है और यहीं वजह है कि ओन स्क्रीन के सा चाट ओफ स्क्रीन भी इन दोनों की शादी फैंस के लिए तो हो ही चुकी है वहीं बता दे कि जहाँ शो में इन दोनों को अक्सर ही देखा जाता है कही ना कही अब ये बात भी साबित हो चुकी है कि कार्तिक नायरा के बिना अब ये रिश्टा क्या कहलाता है पूरी तरह से ठीक उसी तरह से महसीन की जिन्दगी भी शिमांगी के मिना बिलकुल अधोरी है चुह हैं दोस्तों इनकी तस्वीरे जो आप देखी पा रहे होंगे उससे ये अंदाजा लगा सकते हैं कि वाके ये दोनों सर्फ और सिर्फ एक दूसरे के लिए ही बने हैं बता दे कि फैंस को लेकर खबड़े आ रही है उससे तो लगता है कि वाकई आने वाले समय में टीवी को एक और क्यूट सा कपल मिलने वाला है यानि जल्द ही ये दोनों एक दूसरे से शादी कर सकते हैं योगिन का प्यार तो अकसर ही खुले आम ड़सर आता है जिब शिमांगी जोशी महसी इनके साथ अपनी तस्वीरों को शियर करती है और उन तस्वीरों में इनका रोवेंस भी देखने को उंगलता ही रहता है लेकिन फिर भी फैंस को इन दोरों की हां इनके परिवार वालों की हां की देर है उसके बात तो इनके रिष्टे पर ऐसी महर लग जाएगी कि जब त तक ये शादी नहीं करेंगे तब तक वो महर नहीं मिटेगी वेल दोस्तों अब देख रहा है ये हुगा कि ये रिष्टा क्या कहलाता है कि ये फेवरेट जोडी कब और कितनी जल्दी एक दूसरे से शादी करती है लेकिन अगर देखा जाए तो फैंस हो चुकी हैं काफी सदा एक्साइटेड इन दोनों को लेकर ही वेल आप सभी की तरह हम भी इनकी शादी का कर रही हैं इंतजार कि टीवी पर लोगों का मनुरंजिट करने वाले कार्दिक ना है रहा कब अपनी असल जिन्दगी में बनेगे दुलहाद दुलहाद वेल दोस्तों अगर बात की ज लोगों के दिलों में अपनी पहचान बढ़ाई तो वहीं जब से हीरा खानने इस शो को अलविदा कहा तो सारी जिम्हधारी आगई शिवांगी जोशी पर और इस बात में कोई दोराए नहीं है कि शिवांगी जोशी ने अपनी रेलमा यानि हीरा खान की तरह ही पूरी तर दर्शकों को खोबाते हैं वही सबसे जादा दाइरा को पसंद किया जाता है उनकी क्यूटनेस उनकी अकलवन्दी की भी दाद दी जाती है अक्सर ही फैंस के बीच वही दूसरी तरह बता दे कि सोशल वीडिया पर शिवांकी काफी जादा एक्टिव रहती है और हर कुछ सब दोस्तों अब जहां हम बात कर चुके हैं मौहसीर के साथ उनके रष्ते को लेकर तो अब देख रही होगा कि कईने जल्दी वह अपने ओन इसकी बात इसका चाहिए इंदवों की शादी जिसका कर रही हैं फैन्स ना जाने कितने समय से बेस अमली से इंतसार अब देख रहा है होगा कि कब खत्व होता है फैन्स का ये इंतसार और ये दोनों बद्रती हैं शादी के बंदर में कर दो वेल दोस्तों देखा आप सब ही ने आज के स्खार्च प्रोग्राम में कि जहां नायरा को टीवी शो ये रिष्टा किया कहलाता है में काफी पसंद किया जाता है महीं सबसे जादा उनके पती यानि कार्टिक के साथ उनका रोमेंस भी काफी जादा पसंद किया जाता है उनके फैंस के दुआरा अब इनके रोमेंस के चलते ही फैंस ये चाहते हैं कि इने असल जिंदगी में भी एक दूसरे का हाथ हमेशा हमेशा के लिए थाम लेना चाहिए लेकिन दोस्तों आपको बता दे कि असल जिन्दगी में भी एक अपल एक दूसरे को डेट करता है और अक्सर हिम की तस्वीरे भी सोशल मीडिया पर वाइरल होती ही रहती है लेकिन कब करेंगे नायरा और कार्टिक शादी असल जिन्दगी में इस बात का खुलासा भी तक नहीं हो पाया है लेकिन जिस तरह से फैंस कर रही है डिमांड उससे तो लगता है कि वाकई जल्ड ही दोनों एक दूसरे से शादी कर लेगे वाली ये था हमारे आज के इस खास प्रोग्राम में अब इसे के साथ मुझे दीजी इस आज़त और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना पूले